स्री गनेशाय नमह ओम गंगन पते नमह वक्र तुंड महा कायो सुर्ज कोटी शम प्रभा निर्विगनं कुड में देवा शर्व काड़िये शु सर्वदा नमशकार दोस्तों आज के वीडियो में मैं आप से बात करने वाला हूँ कि मीन रासी वाले लोगों के लिए आज का दिन यानि की 30 अपरेल 2020 का दिन कैसा बितने वाला है आज आपके जीवन में क्या क्या बदलाब होने वाला है तो जानने के लिए वीडियो को आप सुनते रहें लेकिन सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ 30 अपरेल 2020 के पंचांग के बाड़े में आज तिथी है शक्त में नक्षत्र है पुस्य पक्ष है सुकल पक्ष और दिन है गुरु बार आज के दिन सुर्य उदे हो रहा है पंच बज के 40 मिनट में और सुर्यास्त हो रहा है छे बज के 56 मिनट में चंद्रोदे है 11 बज के 16 मिनट एम में और चंद्रास्त है अगले दिन 1 बज के 26 मिनट एम में रितू है ग्रिस्म आज का दिन काल है 13 घंटे 15 मिनट 12 सेकेंड का महिना है वैसाख आज आपकी लिए सुब समय है 11 बज के 50 मिनट से 12 बज के 44 मिनट तक और अशुभकाल सुरू होता है 10 बज के 4 मिनट से 11 बजे तक और दुबारा में अशुभकाल सुरू होता है 3 बज के 24 मिनट से 4 बज के 17 मिनट तक राहुकाल सुरू होता है एक बज के 57 मिनट पीम से तीन बज के 37 मिनट पीम तक और दिसा सूल है दक्षिन दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग अब बात करेंगे आपके आज के दिन के बारे में दोस्तों इस वीडियो के लाश्ट में आपके आज के दिन का भाग्यशाली रंग भाग्यशाली अंक और अनोखा तोटका है तो आप उसे भी देखें और आज माने का प्रयास करें परंतु सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर लें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें इसके बेल आइकन को ओल पे आन कर दें और वीडियो के नीचे ओम स्री गने शाय नम्ह कमेंट कर दें तो अब आगे बढ़ते हैं सबसे पहले बात करते हैं आपके स्वास्त के बाड़े में स्वास्त के लिहाज से आपका समय सामाणने से काफी जयादा नीचे रहने वाला है आज के दिन तनाब और मतभेद के वजह से आपका शुभाव थोड़ा बहुत चिरचिरा हो जाएगा और इससे आपका मन बेचैन रहेगा और आपका शुआस्त ज्यादा अच्छा नहीं रहने वाला है इसलिए आज के दिन आप ऐसे काम को करने का प्रयास करें जिस काम को करने के बाद आपको मानसिक सांती की प्राप्ती होती हो इससे आपका शुआस्त बेहतर हो जाएगा इसके बाद है आपका प्रेम संबंध तो प्रेम शंबंध के लिहाज से भी आपका समय सामाणने रहेगा न जियादा बिहतर न जियादा खराब दोस्तों आज के दिन अपने प्रेमी या अपने प्रेमी का से अगर आप बहस करते हो तो आपका प्रेम शंबंद खराब हो जाएगा और इस वजह से आपको पड़ेशानी का सामना भी करना पड़ेगा इस बात को आप याद रखें इसके बाद है आपका पाड़िवारिक जीबन तो पाड़िवारिक जीबन के लिहाज से आपका शमय काफी जियादा बेहतर और सांदार रहने वाला है आज आपके घर वालों के शाथ आपका शंबंद बेहतर रहेगा आज से पहले अगर आपके घर पड़िवार में किसी विक के शाथ आपका शंबंध खराब हो गया हो तो आज की दिन अपने शंबंध को आप बेहतर करने का प्रियास करें इस काम को करने में आपका भाग्य आपका पूरा साथ देने वाला है इसके बाद है आपका धन संपत्ति तो पैसों के लिहाज से आपका समय सामाणनी रहेगा न जियादा बेहतर न जियादा खराब आज के दिन अपने खर्चे पे आप कंट्रोल करें फालतू खर्च बिलकुल भी न करें और आज के दिन अगर अपने कामकाज में या कहीं भी आप धन संपत्ति का निवेस करते हैं तो निवेस करने से आप बचने का प्रियास करें अनि अंक के बाड़े में दोस्तों आज आपके लिए भाग्येशाली अंक है आठ यानि की एट और भाग्येशाली रंग है आपके लिए पारदर्सी और गुलावी अब जानते हैं आपके आज के दिन के अनोखे टोटके के बाड़े में दोस्तों आज के दिन आप गड़ीव लोगों की सहायता करें आपके घर के आसपास अगर कोई लाचार है बेबस है मजबूर है तो उस विक्ती की आप सहायता करें आपका शमय सांदर हो जाएगा तो यही था आपके आज के दिन का रासी फल मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में धन्यवाद राधे राधे